हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आईटीआई के Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों का ITI electrician theory का very very most important question आप लोगों का CBT परीक्षा के लिए आ चुका है। तो यहाँ पर जितने भी छात्र वीडियो देख रहे हैं पहले वो सभी छात्र अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम ग्रुप में सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दे इस वीडियो को, ताकि और भी स्टूडेंट CBT परीक्षा की अच्छी तैयारी कर पाएँ। क्योंकि आप लोगों का एग्जाम जो CBT परीक्षा का वो आपका तेईस अगस्त से आप लोगों का स्टार्ट है, तो आपके पास समय कम है, आप लोग अपना आईटीआई का CBT परीक्षा का तैयारी कर पाएँ। इसके लिए आप लोग यहाँ पर वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के पास और आप लोग भी वीडियो पर कंटिन्यू बने रहें। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट जो छात्र चैनल पर नए हैं, आपको शाम साढ़े सात बजे डेली आपको आईटीआई की क्लास मिलती है, जिसमें आपको CBT परीक्षा की अच्छी तैयारी करवाई जाती है। तो आपको चैनल से जुड़ने के लिए आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, उसको दबा लेना है और बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना है। और जैसे ही आपका डेली शाम साढ़े सात बजे होता है वैसे ही आपको वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आप लोग चैनल से जुड़ जाएंगे और आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आपको वीडियो पर क्लिक करके क्लास को अटेंड कर लेना है और इसके बाद CBT परीक्षा की तैयारी आपकी हो जाएगी। और वही आपको क्वेश्चन बताए जाते हैं जो आपके CBT exam में पूछने वाला होता है या फिर पूछा जाएगा। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन दिया गया है, उपयोग किया जाने वाला लूप अर्थ तार से कम आकार का नहीं होना चाहिए। आपके ऑप्शन ए है आठ एस डब्ल्यू जी, बी है दस एस डब्ल्यू जी, सी है बीस एस डब्ल्यू जी और डी है चौदह एस डब्ल्यू जी या उप परिपथ तार के आकार के आधे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका क्वेश्चन पूछ रहा है कि लूप अर्थ तार में प्रयोग किया जाने वाला का आकार नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग फटाफट इनका आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका आंसर होता है डी बिल्कुल राइट आंसर, यानी चौदह एस डब्ल्यू जी या उप परिपथ तार के आकार के आधे का नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपका दूसरा क्वेश्चन निकल के आता है, एक एन प्रकार के अर्धचालक में अल्पसंख्यक वाहकों का संकेंद्रण मुख्य रूप से पर निर्भर करता है। आपका ऑप्शन ए है डॉपिंग तकनीक, बी ऑप्शन है पदार्थ के तापमान, सी ऑप्शन है डोनर परमाणु की संख्या, डी है इंट्रिंसिक की गुणवत्ता। तो फटाफट इसका आंसर बताइए आप लोग सेकंड नंबर का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर है आपका डॉपिंग तकनीक। अब यहाँ पर आपका थर्ड क्वेश्चन है, जब एक सामान्य परमाणु इलेक्ट्रॉन खोता है तो यह होता है। आपके ऑप्शन ए है एक धनात्मक आयन, बी है एक ऋणात्मक आयन, सी ऑप्शन है विद्युत रूप से उदासीन, डी ऑप्शन है घूमने के लिए मुक्त। तो फ्रेंड्स आप लोग फटाफट इसका आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन का आंसर जो होता है आप लोगों का ए बिल्कुल राइट आंसर है, यानी एक धनात्मक आयन होता है। अब यहाँ पर आपका चौथा क्वेश्चन निकल के आता है, एक डायोड को नष्ट करने का एक तरीका है। ए है फॉरवर्ड दिशा में धारा की सीमा को अत्यधिक बढ़ाना, बी ऑप्शन है रिवर्स दिशा में निम्न वोल्टेज आरोपित करना, सी ऑप्शन है इसे पानी में डुबाना, डी है फर्श पर गिराना। यहाँ पर बोल रहा है कि आपका एक डायोड को नष्ट करने का एक तरीका है, ठीक है। डायोड को नष्ट करना है तो आपका इसमें से कौन सा तरीका है, तो फटाफट आप लोग इसका आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका चौथे क्वेश्चन का जो आंसर है आपका ए बिल्कुल राइट आंसर, यानी फॉरवर्ड दिशा में धारा की सीमा को अत्यधिक बढ़ाना। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट होता है। अब यहाँ पर आपका पांचवा क्वेश्चन दिया गया है, दूसरे क्वायल के द्वारा निर्मित फ्लक्स के परिवर्तन के कारण एक क्वायल में प्रेरित विद्युत वाहक बल ईएमएफ कहलाता है। आपके ऑप्शन ए है आपसी प्रेरित विद्युत वाहक बल, बी है चुंबकीय वाहक बल, सी है स्वयं प्रेरित विद्युत वाहक बल, डी है डायनामिक रूप से प्रेरित विद्युत वाहक बल। तो फ्रेंड्स आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए। और यहाँ पर आप लोगों का ई का जो फुल फार्म होता है ईएमएफ का, वो आपका इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है, ठीक है, आप लोग इसे ध्यान दीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका पांचवें क्वेश्चन का जो आंसर निकल के आता है आपका सी बिल्कुल राइट आंसर होता है, यानी स्वयं प्रेरित विद्युत वाहक बल। अब यहाँ पर आपका छठवां क्वेश्चन निकल के आता है, एक सिंगल फेज ट्रांसफार्मर की प्राथमिक वाइंडिंग में 600 टर्न तथा द्वितीयक वाइंडिंग में 80 टर्न है। यदि प्राथमिक को 3300 वोल्ट सप्लाई से जोड़ा जाता है तो द्वितीयक वोल्टेज होगी। आपके ऑप्शन ए है 340 वोल्ट, बी है 540 वोल्ट, सी है 440 वोल्ट और डी ऑप्शन है आपका 430 वोल्ट। तो फ्रेंड्स आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका आंसर निकल के आता है वो आपका सी बिल्कुल राइट आंसर है, यानी आपका 440 वोल्ट होगा द्वितीयक वोल्टेज, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट आंसर सी होता है। अब यहाँ पर आपका सातवां क्वेश्चन दिया गया है, शक्ति गुणक के कारण घटता है। आपका ए है इंडक्टिव भार, बी है प्रतिरोधी भार, सी है कैपेसिटिव भार, डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आपका शक्ति गुणांक किसके कारण घटता है आपको वही बताना है। तो आपके सामने ऑप्शन है, आप लोग फटाफट आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका सातवें क्वेश्चन का जो आंसर निकल के आता है वो आपका ए बिल्कुल राइट आंसर, यानी इंडक्टिव भार की वजह से शक्ति गुणांक घटता है। अब यहाँ पर आठवां क्वेश्चन दिया गया है, आई ई नियमानुसार संचालकों के बीच इंसुलेशन प्रतिरोध से कम नहीं होना चाहिए। यहाँ पर पूछ रहे चालकों के बीच जो इंसुले-, इंसुलेशन होता है उसका प्रतिरोध कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ए दिया गया है दो मेगा ओम, बी है एक मेगा ओम, सी है पाँच मेगा ओम, डी है one point five mega ohm. तो आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए हमें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आठवें क्वेश्चन का आंसर निकल के आता है आपका सी बिल्कुल राइट आंसर, यानी पाँच मेगा ओम से कम नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर आपका नौवां क्वेश्चन निकल के आता है, घरेलू स्थापना में केबलों के साथ उपयोग किए जाने वाले निरंतर अर्थ तार का आकार से कम नहीं होना चाहिए। आपके ऑप्शन है चौदह S W G A option है, बी ऑप्शन है आपका संस्थापक चालक के आकार के आधे, बी ऑप्शन सी ऑप्शन है आपका दोनों ए और बी, और यहाँ पर डी दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर घरेलू स्थापना में जो केबलों का साथ उपयोग किया जाना निरंतर अर्ध तार का आकार जो होता है वो कम नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड्स आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए नौवें क्वेश्चन का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का जो नौवें क्वेश्चन का आंसर निकल के आता है वो आप लोगों का ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है, यानी चौदह एस डब्ल्यू जी। अब यहाँ पर आपका दसवां क्वेश्चन दिया गया है। यहाँ फ्रेंड्स आपका जो एस डब्ल्यू जी का फुल फार्म होता है ये आपके एग्जाम में पूछता है, तो आपका एस डब्ल्यू जी का फुल फार्म होता है स्टैंडर्ड वायर गेज, आप लोग इसे याद रखिएगा। अब यहाँ पर आपका दसवां क्वेश्चन निकल के आता है, सर्विस फ्यूज का उपयोग किया जाता है। ए है ऊर्जा मीटर के बाद, बी है मुख्य स्विच के पहले, और सी ऑप्शन दोनों ए और बी, डी ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका जो तीसरा ऑप्शन दिया गया है सी, ए और बी दोनों, तो यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट होता है सी ऑप्शन। अब यहाँ पर आप लोगों का ग्यारहवां क्वेश्चन दिया गया है, यदि किसी लैंप को बारह दशमलव छः वोल्ट से जोड़ा जाए तो वह 120 मिली एम्पियर की धारा ग्रहण करता है, लैंप का प्रतिरोध होगा। तो आपके ऑप्शन जो हैं यहाँ पर 110 ओम ऑप्शन ए है, बी ऑप्शन है 105 ओम, सी ऑप्शन है 120 ओम और डी ऑप्शन है 115 ओम। तो फ्रेंड्स आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ग्यारहवें क्वेश्चन का जो आंसर निकल के आता है बी आपका बिल्कुल राइट आंसर, यानी 105 ओम होगा। अब यहाँ पर आपका निम्नलिखित में से बारहवां क्वेश्चन दिया गया, निम्नलिखित में से किस तार में सबसे अधिक अनुप्रस्थ क्षेत्रफल होता है? तो आपका ए ऑप्शन नौ एस डब्ल्यू जी, बी है चौदह एस डब्ल्यू जी, सी है बाईस एस डब्ल्यू जी, डी है तीस एस डब्ल्यू जी। तो आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए बारहवें क्वेश्चन का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बारहवें क्वेश्चन का जो आपका आंसर निकल के आता है वो आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है नौ एस डब्ल्यू जी। अब यहाँ पर आपका तेरहवां क्वेश्चन निकल के आता है, विद्युत दाब या विद्युत वाहक बल के लिए मापन की इकाई क्या होती है? यहाँ पर विद्युत वाहक बल या फिर विद्युत दाब का मापन की इकाई पूछ रहा है, यानी यूनिट। अब यहाँ पर ए ऑप्शन है एम्पियर, बी है ओम, सी है वोल्ट, डी है वाट। तो फ्रेंड्स आप लोग फटाफट इसका यूनिट बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर तेरहवें क्वेश्चन का आपका जो आंसर है विद्युत वाहक बल का जो यूनिट होता है वो आपका वोल्ट होता है, इसलिए आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होता है। अब यहाँ पर आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया गया, निम्नलिखित में से किस परिपथ विन्यास के प्रत्येक घटक के आर पार वोल्टेज ड्रॉप की मात्रा समान होती है? यहाँ पर आपके ऑप्शन जो है ए है समांतर और बी है श्रेणी समानांतर और सी है श्रेणी, डी है संयोजन। तो फ्रेंड्स आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स आपका चौदहवें क्वेश्चन का जो आंसर होता है आपका ए बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है, समांतर। अब यहाँ पर आपका पंद्रहवां और लास्ट क्वेश्चन है जो कि यहाँ पर देख पा दिया गया है, जब तापमान बढ़ता है तब तार के धारा वहन करने की क्षमता क्या होती है? आपके ऑप्शन ए है कोई परिवर्तन नहीं होता है, बी है तार अधिक धारा वहन कर सकती है और सी है तार कम धारा वहन कर सकता है, डी है तार कोई धारा वहन नहीं कर सकता है। तो फ्रेंड्स आप लोग इसका फटाफट आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका पंद्रहवें क्वेश्चन का जो आंसर निकल के आता है वो आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, तार कम धारा वहन कर सकता है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही क्वेश्चन, कल फिर मिलेंगे नए नए क्वेश्चन के साथ। और आप लोग चैनल पर नए हैं, ऐसा ही CBT की एग्जाम में आपका एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है और ऐसे ही आप लोग CBT exam की तैयारी कर सकते हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को आल प्रेस करिए। धन्यवाद।